नमस्त दोस्तों सुआगए थे अब सभी का एक पर फिर से निउस चैटर पर IPL 2022 का मैच नमबर 18 रोयल चलेंज इस बेंगलोर और मुंबई इंडियन्स के बीच आज साम को खेला जाएगा ऐसे में दोनूटी में तयार हैं लेकिन बात करें मुंबर इंडियन्स की तो मुंबर इंडियन्स का परफॉमेंस इस सल कुछ खास नहीं रहा है टीम ने अपने तीनों मैच गबा दी है पिछले मैच में दिल्ली कैपिटल्स के हाथों हारे थे वो ही राजस्तान और कोलकाता के हाथों भी पहले हार का सामना कर चुके है इसके अलबाब बात करे रोहिस सर्मा की तो रोहिस सर्मा ने अब तक 3 मैचों में 4 रन बनाए है वही बात करे इसन किशन की तो इसन किशन ने शुरुबाती 2 मैचों में हब सेंचुरी लगाई थी तो पिछले मैच में किबल 14 रन बनाए इलग बर्मा ने टीम के लिए दूसरे मैच में एक साथ रनों की पारी खेली वही बात करें सुरेकुमर यादब की तो उन्होंने पिछले मैच में बापसे की और चत्रीस गेंदों में हब सेंचुरी लगाई वही केरण पोलाड ने आखिर में आके टीम को मजबूती दी लेकिन इसके बावज़र टीम जीतने में कामियाब नहीं हो पाई बात करें बैंगलोर की टीम की तो बैंगलोर की टीम ने टीन में से दो मैच में जीत हासिल की है वैसे में Fab Duplicis की कप्तानी बाली ये टीम पूरे आत्मे विश्वास के साथ उत्रेगी विश्वास की बात करें तो टीम पंजब किंग्स के खिलाब 5 विकेट से हारी है इसके अलबा KKR के खिलाब 5 विकेट से वही राजस्तन रॉयल्स के खिलाब 4 विकेट से जीत दर्ज की है वही बात करें दीनिस करती को सहवा सैमत की तो दोनों ने ही पिछले मैच में अच्छी पारिया खेली थी इसके अलबा Glyn Maxwell भी आज टीम के लिए बापसी कर सकते है साथ में हर्शल पटल भी अच्छी गेंदबाजी करती हुई दिखाई दे रही है और उन्हें वानेंदू हसरांगा और डेविड वीली का साथ मिल रहा है प्लेइंग 11 में ज्यादा कुछ बदला होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेस में बताइए ताथ ही वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्रीब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा